और अब आपको सोशल मीडिया की दुनिया से इतर स्पेस की दुनिया यानी अंतरिक्ष की दुनिया में ले चलते हैं। अंतरिक्ष असीम है, अनंत है। इंसान अंतरिक्ष में जीवन की तलाश में दशकों से जुटा है और इसी मिशन में एक बहुत बड़ी सफलता हाथ लगी है। नासा ने एक तस्वीर शेयर की है। अंतरिक्ष यात्रियों ने स्पेस में एक फूल उगाया है। देखिए कैसा दिखता है यह फूल और कैसे की गई है स्पेस में खेती, इस रिपोर्ट में।
ये कोई आम फूल नहीं है। इस फूल को सिर्फ फूल समझने की कोशिश मत कीजिएगा। इसकी 13 पंखुड़ियां बहुत खास हैं। इस तस्वीर को गौर से देखिए, फूल के पीछे क्या दिख रहा है। सामने फूल है और पीछे धरती। जी हाँ, ये फूल धरती से कई हजार किलोमीटर दूर खिला है, स्पेस में। अंतरिक्ष में खिला फूल, दिल हुआ गार्डन गार्डन। अंतरिक्ष जहां ना पानी है ना जिंदगानी है, वहां से फूल खिलने की खबर आते ही दिल गार्डन गार्डन हो गया। लेकिन इस एक फूल की कहानी काफी दिलचस्प है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये फूल आखिर उगा कहाँ। इस फूल का नाम है जीनिया। इसे आईएसएस के वेजी लैब में उगाया गया है। वैसे तो अंतरिक्ष में साल 1970 से ही पौधों पर शोध चल रहा है, लेकिन साल 2015 में एक्सपेरिमेंट शुरू किया गया। लेकिन ये एक्सपेरिमेंट दो बार रंग लाई। स्पेस में नारंगी रंग के फूल खिल गए। दरअसल इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एक वेजी लैब बनाई गई है, जहां वैज्ञानिक अलग अलग पेड़ पौधे और फूल उगाने की कोशिश करते हैं और अभी तक कई बार सफलता मिल चुकी है। चाइनीज पत्ता गोभी, गेहूं, चावल, प्याज, मटर, मूली, अदरक, आलू, खीरा, सूरजमुखी, अरेबिडोप्सिस, लेटस। 2015 में सलाद के तौर पर खाए जाने वाले लेटस उगाए गए थे। दावा किया गया है कि ये धरती पर उगने वाले लेटस से ज्यादा पौष्टिक हैं। अंतरिक्ष यात्री स्पेस स्टेशन में उगे लेटस खाते भी हैं। नासा के अनुसार अंतरिक्ष में उगाई गई लेटस धरती पर उगने वाली लेटस से मिलती जुलती ही दिखती है, लेकिन अंतरिक्ष में उगने वाले कई पौधों में धरती की तुलना में पोटेशियम, सोडियम और जिंक जैसे पोषक तत्व ज्यादा पाए गए। नासा अंतरिक्ष यात्रियों ने ये सब्जी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर सेरामिक मिट्टी और रेड लाइटिंग युक्त बंद बक्सों में उगाई है। इंजेक्शन के जरिए इसमें पानी दिया जाता था। इसे उगकर पूरी तरह तैयार होने में 33 से 56 दिनों का समय लगा। अंतरिक्ष में पौधे उगाना काफी चुनौतीपूर्ण है। इसके लिए खास तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है।
पौधों को उगाने के लिए यहाँ प्लांट पिलो का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें खाद और स्पेस डस्ट डाला जाता है। इसमें एक छोटी सी पत्ती के जरिए बीज को रोपा जाता है और इंजेक्शन के जरिए सींचा जाता है। दरअसल अंतरिक्ष में पौधा उगाने का मकसद सिर्फ शौक या फिर अंतरिक्ष यात्रियों का पेट भरना नहीं है, बल्कि ये एक रिसर्च का विषय है कि कैसे जीरो ग्रेविटी में धरती से दूर वेजिटेशन पॉसिबल है या नहीं। जाहिर है कि नासा के कई मिशन मंगल और चंद्रमा से आगे जाने के मिशन पर काम कर रहे हैं। ऐसे में धरती से बहुत ज्यादा खाना लोड करके अंतरिक्ष में नहीं ले जाया जा सकता और बिना फूड सिक्योरिटी के अंतरिक्ष यात्री भी ज्यादा लंबे समय तक स्पेस में नहीं रह सकते। इसलिए तरह तरह की सब्जियां उगाने के प्रयास किए जा रहे हैं। इस फील्ड में सिर्फ अमेरिकी वैज्ञानिकों को ही नहीं बल्कि चीन को भी बड़ी सफलता मिली है। एक और कदम आगे बढ़कर चीन ने स्पेस स्टेशन में धान की खेती कर डाली। CAS यानी चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंस ने अपनी रिसर्च में बताया कि चीन के स्पेस स्टेशन तियांगोंग पर वैज्ञानिकों ने धान और कुछ सब्जियां उगाई हैं। इनके पूरी तरह से विकसित होने में कुछ महीनों का समय लगेगा। आपको बता दें कि तियानजोंग चीन का टेम्पररी स्पेस स्टेशन है, जिस पर अभी काम चल ही रहा है। वैज्ञानिकों के मुताबिक स्पेस में खेती के इस प्रयोग में एक ही महीने में जबरदस्त कामयाबी मिली। अंतरिक्ष में पेड़ पौधे उगाने का ये मिशन भविष्य के लिहाज से भी काफी अहम है, क्योंकि अगर अंतरिक्ष की ग्रेविटी में सब्जी उगाना मुमकिन हो सका तो अंतरिक्ष यात्रियों के भोजन के लिए धरती पर निर्भर नहीं होना होगा। Team news nation.